हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे proprietary and open source software. ये जो टॉपिक है ये ICT का टॉपिक है, ठीक है। ICT जब आपको बीएड या एमएड में पढ़ाया जाता है तब इस कॉन्सेप्ट को पढ़ाया जाता है। Proprietary software and open source software दो डिफरेंट अप्रोचेज हैं। अगर हम बात करते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर को डेवलप करना मतलब बनाना, उसको डिस्ट्रीब्यूट लोगों में उसको देना, एंड लाइसेंसिंग। लाइसेंसिंग आपको पता होगा ना कि सपोज आप कोई काम करते हो या कोई सॉफ्टवेयर यूज करते हो, so you should have an licence for that, right. तो वही डिफरेंस समझने के लिए हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कि दोनों के बीच में डिफरेंस एक्चुअली होता क्या है। सबसे पहले proprietary सॉफ्टवेयर की अगर मैं बात करूँ तो इसकी ओनरशिप के बारे में बात करते हैं। तो ये जो proprietary सॉफ्टवेयर होता है ये एक स्पेसिफिक कंपनी या इंडिविजुअल का होता है, ठीक है। एंड सोर्स कोड, अगर आप में से कोई भी कंप्यूटर बैकग्राउंड से है तो आपको अच्छे से आइडिया होगा, जैसे कोई भी चीज़ डेवलप करते हैं तो एक कोड होता है, मतलब सोर्स जिस जिसके थ्रू उसको डेवलप किया गया है, ठीक है। इसके बारे में मुझे भी बहुत डिटेल में आइडिया नहीं है because I am also not from the computer background, but uh, जितना मुझे पता है मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बताती हूँ, ठीक है। तो सोर्स कोड uh, होता है कि जैसे सपोज सोर्स कोड अगर किसी के पास हो तो वो उसको डेवलप करे, उसको चेंजेस कर सकता है उसके फीचर्स में, या कोई बग होता है उसको पकड़ सकता है, तो ये सब चीज़ें हो पाती हैं। तो यहाँ पे लेकिन सोर्स कोड पब्लिक को अवेलेबल नहीं कराया जाता, ठीक है। एंड जो यूजर्स होते हैं उनको कंपाइल्ड मतलब बना बनाया हुआ पूरा ऐसा वर्जन मिलता है जिसको डायरेक्टली आप लॉन्च करो या डायरेक्टली यूज कर लो, ठीक है। तो ये आपका proprietary सॉफ्टवेयर हो गया। अब मैं अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करूं, इसको एक्सेस देना मतलब हर कोई यूज कर ले, यूजुअली रेस्ट्रिक्टेड होता है। मतलब क्यों रेस्ट्रिक्टेड होता है? क्योंकि ऑब्वियसली अगर किसी ने बनाया है कोई सॉफ्टवेयर तो वो चाहेगा कि उसके लिए उसको पेमेंट मिले या उसको पैसे देने पड़े, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, users often need to purchase a licence to use, modify और रीडिस्ट्रीब्यूट द सॉफ्टवेयर. क्या करना पड़ता है, जो भी यूजर्स होते हैं उसके लाइसेंस को खरीदते हैं पैसे देके, और कई बार टाइम होता है एक साल, दो साल, लाइफ टाइम जो भी होता है, एंड उसके बाद उस सॉफ्टवेयर को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो आ, क्या रहेंगी, वो जो सॉफ्टवेयर के ओनर होते हैं या डेवलपर होते हैं जिन्होंने उसको डेवलप किया, उनके वो देखते हैं इन सब चीज़ों को कि क्या कंडीशंस रहेंगी। कंट्रोल की अगर मैं बात करूं, the development, modification and distribution of proprietary softwares are controlled by the company और इंडिविजुअल। यानी इसको डेवलप करना, इसका मॉडिफिकेशन, इसका डिस्ट्रीब्यूशन, सारी चीज़ें कंपनी या इंडिविजुअल देखते हैं जो भी इसको चलाते हैं, ठीक है। Users have limited ability to customise the software और एक्सेस इट्स अंडरलाइंग कोड। जो यूजर्स होते हैं उनके पास ये एबिलिटी नहीं होती कि वो सॉफ्टवेयर में चेंजेस ला दें या उसमें बदलाव ला दें, उसके सोर्स कोड में कुछ चेंजेस कर दें। They don't have that ability. So users have limited ability to customise the software या फिर उसका जो भी कोड होता है उसमें चेंजेस करना वो उनके हाथ में नहीं होता है। अब आते हैं Open-Source Software के बारे में डिस्कस करने पे। Open-Source Software basically develop किया जाता है collaboratively and the source code is made available to the public, मतलब मिलके कई लोगों ने मिलके बनाया है इस, ठीक है। एंड जो उसका सोर्स कोड होता है वो पब्लिक के हाथ में होता है, मतलब कुछ हद तक, ना कि सब कुछ बट कुछ हद तक। एंड ओनरशिप इसमें कोई एक पर्सन नहीं बल्कि एक कम्युनिटी ऑफ डेवलपर के या कई सारे लोग होते हैं इसके पीछे। एक सिंगल से ज़्यादा मोस्टली इसमें कम्युनिटी देखी जाती है जो इसको कंट्रोल करती है, जिनके हाथ में इसका एक्सेस होता है। यूजर्स फ्री हैं कि वो इसको देख सकते हैं सोर्स कोड को और मॉडिफाई कर सकते हैं, चेंजेस करके दे सकते हैं। एंड अगर ऑब्वियसली इसको अगर डिस्ट्रीब्यूट करा जाएगा तो कोई लाइसेंस होता है, जैसे कि जे एन यू लाइसेंस, जैसे कि general public licence, which allow users to freely use, modify and distribute the software, जिसकी हेल्प, हेल्प से कोई भी यूजर इसको अच्छे से यूज कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है, डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। Often with the condition that any derivative work also भी ओपन भी सोर्स, मतलब कि आपने इस सॉफ्टवेयर को यूज करके कुछ नया बनाया, उसमें चेंजेस करे, कुछ नई चीज बढ़िया करी आपने, ठीक है, लेकिन ये भी ओपन ही रहेगा। ऐसा नहीं कि आप उसे बाद में बंद कर दोगे कि नहीं अब तो मैंने इसमें चेंजेस करे, मैंने बहुत दिमाग लगाया है, नहीं, ऐसा नहीं है, वो ओपन ही रहता है, ठीक है। तो यही कंडीशन इसकी होती है। अच्छा, बहुत ज़्यादा, अ, मैं ऑनेस्टली फिर से बताती हूँ कि मुझे भी ये सब चीज़ें सुपरफिशियली पता है, ठीक है, मैं बहुत डेप्थ में नहीं बता पाऊंगी कि एग्जैक्टली क्या होता है। तो अगर कोई साइंस बैकग्राउंड का या कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड का बच्चा कोई गलती पकड़ता है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, because I am not from that background. तो मैंने ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो मेन मेन चीज़ें मुझे पता है सही है, मैंने वो चीज़ें लिखी, ठीक है। तो आप इसके नीचे अगर कोई चेंजेस हैं या कुछ आपको लगता है कि मैम ये नहीं है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट की अगर मैं बात करूं, the development process is open to the public, encouraging collaboration and contribution from a diverse community of developer. तो इसको जब डेवलप किया जाता है तो पहली बात तो सबके लिए ओपन होता है ये, ठीक है। कोलैबोरेशन यहाँ पे अच्छा होता है, लोग, लोगों से मतलब एनकरेज किया जाता है कि हाँ आप आके मिलके काम करिए। एंड कंट्रीब्यूशन एक डाइवर्स कम्युनिटी ऑफ डेवलपर्स की साइड से आता है, जिससे इनोवेशन देखने को मिलती है। अगर कोई भी बग आया, बग आता है कभी कोई सॉफ्टवेयर में, जैसे आप देखते हो ना कोई चीज़ खोल रहे हैं, कोई लिंक खोल रहे हैं बट नहीं खुल रहा, कुछ और जगह पे जाके लैंड हो रहा है, या फिर कई बार क्या होता है कि मतलब एक पर्टिकुलर पॉइंट पे प्रॉब्लम होती है, या पाँच दस यूजर ज़्यादा आ जाए, मतलब हज़ारों यूजर ज़्यादा आ जाए तो वो चलता नहीं है। तो ये सब बग्स इसको ठीक करते हैं, ठीक है। तो जब लोग उतने सारे उस पर नज़र रखते हैं, उसको ठीक कर सकते हैं, तो एकदम से वो they can detect the bug and obviously इससे कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है।
Now when I talk about the examples, proprietary software की मैं अगर बात करूं तो कुछ एग्जाम्पल्स हैं Microsoft Office, Adobe Photoshop and many commercial video games. In fact कई सारे वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स वगैरह, ठीक है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जैसे कि अगर आप सपोज, you know आप वेब सर्वर चला रहे हो, मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर हो गया, अपाचे हो गया, लिनक्स हो गया, ये सब चीज़ें आपकी ओपन सोर्स में आती हैं। नाउ जब हमने इनको इतना डिस्कस किया है तो एक बार इनके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस भी देख लेते हैं। Both proprietary and open source software have their dis-, uh, advantages and disadvantages. दोनों में एडवांटेजेस भी हैं, डिसएडवांटेजेस भी हैं। Proprietary सॉफ्टवेयर क्या होता है, कई बार वो ज़्यादा पॉलिश्ड होता है एंड यूजर फ्रेंडली एक्सपीरियंस होता है, लेकिन उस पर कंट्रोल बहुत ज़्यादा नहीं होता। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करता है, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, कम्युनिटी सपोर्ट प्रोवाइड करता है, बट उसमें टेक्निकल एक्सपर्टीज चाहिए अगर आप उसको कस्टमाइज करना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो। एंड जो चॉइस होती है दोनों के बीच में वो डिपेंडेंट होती है किस पे, specific needs and preferences of users और ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, कि मतलब क्या है, कौन सा यूज करना चाहिए, डिपेंड करता है कि ऑर्गेनाइजेशन में कहाँ पे किस चीज़ की डिमांड है, ठीक है। सो हमने ये टॉपिक कवर किया because ICT जो है बीएड का, उसमें इसको कवर किया गया है। ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपको सारी वीडियो बीएड की, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ की, आईपी की, अ, पंजाब यूनिवर्सिटी, मतलब there are various universities जिसको मैंने अपने चैनल पे कवर किया है। आप वो प्लीज़ सारी प्लेलिस्ट पे जाके देखिएगा, you will find the videos. Description box में लिंक भी दिए हैं, उनको भी चेक कर सकते हैं। और आपकी तरफ से एक छोटा सा सपोर्ट चाहिए कि अगर वीडियो अच्छी लगती है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.